नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं हाजिर हूँ एक घरेलू नुस्खे के साथ जो आपके khatti dakar को बस दो से तीन मिनट में बिल्कुल ख़त्म कर देगा। दोस्तों, हम इस वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए रेड बटन पे क्लिक करके, क्योंकि इसके बाद जो भी हम अपलोड करेंगे वो आप तक पहुंचेगा। तो दोस्तों, आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला है लैक्टिक एसिड, यानी लैक्टिक एसिड के प्रयोग से khatti dakar का समस्या तुरंत ठीक हो जाता है, क्योंकि दही में लैक्टिक एसिड पाया जाता है। दही khatti dakar की समस्या से हमें बहुत आराम पहुंचाता है। इसके अलावा दही में एंजाइम्स और कई तरह के प्रोटीन्स होते हैं। ये विटामिन सी और कैल्शियम का भी बेहतरीन स्रोत है, इसलिए दही का सेवन ज़रूर कीजिए और आपको khatti dakar से आराम मिलेगा, क्योंकि इसमें लैक्टिक एसिड होता है और लैक्टिक एसिड जो है वो आपके khatti dakar को बाय बाय कहता है। फ्रेंड्स, नींबू पानी, नींबू पानी भी khatti dakar से राहत पहुंचाने में बहुत मददगार होता है। नींबू में एसिड के गुण होते हैं और ये पेट को ठंडा रखने का काम करता है। खाने के पंद्रह मिनट बाद एक गिलास पानी में आधा नींबू का रस निचोड़ कर पी लें, इससे khatti dakar की समस्या से राहत मिलेगी। ध्यान दें कि नींबू बहुत ज़्यादा प्रयोग न करें, ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी शरीर को नुकसान भी पहुंचाता है। मिश्री, दोस्तों मिश्री अगर आपको अक्सर khatti dakar की समस्या हो रही हो तो मिश्री और सौंफ का प्रयोग करें, इस समस्या से हमेशा के लिए राहत दिलाएगा। सौंफ में कई तरह का एंटीऑक्सीडेंट होता है और मिनरल्स भी पाए जाते हैं जो पाचन की प्रक्रिया को तेज करता है, khatti dakar की समस्या से राहत पहुंचाता है। रोजाना खाने के बाद एक आधा चम्मच सौंफ और आधा चम्मच मिश्री खाइए। आप देखते होंगे कि बहुत सारे होटल्स में जब आप खाना खाते हैं, खाना खाने के बाद जब आप बिल पे करने जाते हैं तो वहाँ पे मिश्री और सौंफ रखा रहता है। तो ये एक बहुत अच्छा पहल है, आप इसका यूज़ करके आप khatti dakar से राहत पा सकते हैं। अगला है पुदीना। पुदीना khatti dakar में बहुत प्रभावशाली है दोस्तों। पुदीना की तासीर ठंडी होती है और इसलिए पाचन की प्रक्रिया को भी तेज करता है और पेट को ठंडा रखता है। खट्टी डकार होने पर पुदीना के थोड़ी पुदीना के थोड़ी सी ताज़ी पत्तियों को पीस कर या सूखे पुदीने को पीस कर पानी में मिला ले और इसको पी लें। इसके अलावा पुदीने के पत्तियों को उबालकर उसका पानी पीने से भी आपको khatti dakar से राहत मिलेगी। तो दोस्तों, ये था हमारा घरेलू नुस्खा। अगर आपके कुछ प्रश्न हो तो आप हमें कमेंट्स के ज़रिए लिखें, हमारे एक्सपर्ट उसका आंसर देंगे। और ये वीडियो कैसा लगा वो भी आप हमें बताएं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये बिल्कुल फ्री है, रेड बटन पे क्लिक करके इसको आप सब्सक्राइब करें। हम जल्द हाजिर होंगे एक बहुत अच्छे नुस्खे के साथ। तब तक नमस्कार।